हेलो फ्रेंट्स एक बाद फिर से आप सब का हमारे चैनल पर बहुत वह स्वागत है हलो बोलो हलो तो फ्रेंट्स आज के वीडियो में बताने वाले हैं कि बच्चों के कान को आप किस तरीके से जो नॉर्मली साप कर सकते हो तो इसके लिए हम ले रहे हैं एरबन तो इससे जो करने वाले हैं कान की सपाई तो छोटे बच्चों की कान की जो सपाई करते हैं तो उसमें बहुत ज्यादा ध्यां रखने की जरूरत है तो चलो फ्रेंट्स वीडियो को इसस्टार्ट करते हैं और डेक यह जो कान की जो सपाई करने हैं तो आपको क्या करना है कि, एक बार तो अच्छी तरीके से यहां से पकड़ना है, अराम से, अराम से आपको क्या है कि कान की सपाई करनी है, बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं करनी है, क्योंकि ज्यादा जल्दबाजी में जो प्रोब्लम हो सकती है, तो चलो अभी करते हैं, यहांसे पकड़े अराम से है आपको लगाना है ज्यादा आगे है जो बिल्कूल नहीं डालना है तो अभी आप लोगों को दिखाते हैं तो इस तरीके से आप देख सकते हो इसके साथ में है एक डाल चैश बहुत दीए जो नहीं हिलता है नहीं करें भूद सनास है यह बूल दाया है मैं खुद अपने हाप से भी करने कुछ लेकिन बस नहीं चाहिए आप नहीं करने दीला है तो चलो अभी अब यह फिर करती है आपको तो यहां से यह जो आपको करने है कान की सपाई तो यह देख सकते हो फ्रेंड्स कितना ज्यादा है जो कचर है जो निकल रहा है निकल रहा है तो इसको सब कुछ बता रहे हैं तो यह आपके घर में भी बच्चा आराम से करवाता है तो यह आप फुछ से सपाई कीजिए कान की ऐसे नॉर्मली यहां से तो आप जल्दी से कर स लेकिन जो कान का जो छेद है उसके अंदर है जो ज्यादा नहीं डालना आगे दिक आपको तो फ्रेंट्स इस तरीके से आप सोटे बच्चे के कान की अजो सपाई कर सकते हो फ्रेंट्स यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए सेर कीजिए और चैनल पर फैस्ट बार आयो तो चैनल को जरू-जरू सबिस्क्राइब करना मिलते हैं next video में टब टक, बाइब्स प्टेक, भी बाइ!